इस वीडियो के माधिम सब में किसी की भावनों को टेस्ट पहुचाने का मकसद बिल्कुल नहीं है इस वीडियो में आगे बताए कहीं सारी मुवीज काफी ज़्यादा पनी होने के साथ साथा रेटेड भी है वो खुद को बड़ा समझने वाले लोगों समाना नुरोथ है कि वो भी अपने पेड़ जमी पर लिया है और ज्यादा हवाँ में ना उड़े और इन मुवीज को पिल्कुल आख के लिए तो आपकी टांग उठने की जिम्मेदार ही हमारी बिल्कुल नहीं होगी क्योंकि ये मुवीज आपको हताने के साथ सारे इंडाय के लिए आपको पेड़ेंट से पेड़ा कर रोला भी सकती है इतना ही नहीं दोस्तों इन 10 मुवीज के लाव भी है आपको बाता ही कुछ बोनस मुवीज जो उतने ही जबदस होने वाली है तो वीडियो गया इन टक स चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी करें और साथ ही बला आइकन दबाना ना भूलें चलिए गांडाउन शुरू करते हैं कांडाउन में नंबर 10 पने कलकर आती है सौसेज पाड़ी जो के रिलीज हुई सी 2016 में और येकर गल कॉमडी ए इनिमेटर मुवी है जो फिलहाल तो सिर्फ इंगलिस लैंग्विज महीं अवेलिबल है इनिमेटर मुवी होने के बावजूद ये मुवी बच्चों के लिए दो बिल्कुल ही नहीं यही वजाए कि से हमाई लिस में शामिल करना पड़ा मुवी की स्टोरी रिवाल्ड करती है सुपर मार्केट मेरा के जिनना ग्रोसरी आइटम्स के राउंड जिनका मानना है कि इनसान भगवान है वो उन्हें खरीत का जन्नत जैसे की दिगुशाल ज लेंगी इस मुवी को एक बाद जरूर देखें आम शूर यह आपको काफी पसंद आएगी चलिए इसी के साथ बाठते हमाई नम्बर नाइन की और तो वो निकल कर आती है बैड मॉम्स योकि रिलीज हुई थी तो था में 16 में शामिली पर रेटिंग मिली है 6.2 की बैड मॉ अपनी वाइल फेंटेसी इसको पूरा करता है और किन-किन मुसीबतों में फस्ता ही देकर आपको काफी ज़्यादा मजा आने वाला है अब बात करते है नमबर एट की तो वो निकल कर आती है 2010 रिलीज मूजिक कॉमेडी मूवी गैट इम टुदा ग्री जिस MDP रेटिंग मि कुछी में रखेगा एक सेलिब्रेशन कॉंसर्ट के लिए धून कर लानों के कबार अब इंदास मांडे रॉक स्टार को वो भी सिर्फ 72 घंटों में अब कैसे वो इस रॉक सार को ढूंता है कैसे उस आने के लिए मनाता है और अपने इस सफर में क्या क्या मुश्किलों को सा बंदा है जो है लोंग रिलेशन्शिप में एक दूसरे शेहर की कॉलिज की बंदी से अब जोश को हमेशा डर रहता है कि कहीं उसकी जीएफ की और के चक्कर में ना पड़ जाए इसलिए अपनी जीएफ को हर अपते एक वीडियो डेप भी तब हुई जब गलती से इसके द आपको हिंदी में देखने मिल जाएगी अब बढ़ते हैं नंबर 6 की और जो की निकल कराती है दर डिक्टेटर जो कि आई सी दूसरा उन टुएल मैंने से भी आमडीब रेटिंग मिली है 6.4 की उसको अपने दिमाग घुट्म में होना मुहावरा तो काफी बार सुना ही आगाद में किसी शहर का डिक्टेटर बन जाए यह मुवी ही फोकस करते हैं कि ऐसे ही फणी डिक्टेटर अलादीन की लाइफ पर जिसका बस एक ही मकसद है डेमोक्रेश्य को अपने राज जिसे दूर रखना और अपने मकसद को पूरा करने के लिए और अपनी बात और साथी से भी आप हिंदी ओडियो के साथ देख पाएंगे चलिए इसी के साथ बात करते हैं नमर 5 की जो की निकल कराती है यूरो ट्रिब जोगे एक सेक्स फॉर्मिडेट वंचार मूवी है इस मूवी को रिलिश किया गाता है 2004 मेंने से म्डी भी रेटिंग मिली है 6.6 की यी यह मूवी रिवाग करती है स्कॉर्ट इन आप के करेक्टर कर रहा ह BRAU और जिसका भी हाली में ब्REAK-UP हुआ है यहिए ब्रेक-UP से दिल करने के लिए स्कॉर्य और उसका फ्रेंज निकले है यूरो पके एक टूर पर मूवाई बहन से जो भी आए ह RICH यूरो के T SMITHे पर जो की निकल कराती है The 40-Year-Old Virgin जिसे रिलीस किया गाद 2005 में यह मूवी है Comedy Romance Movie है जिसे MDP रेटिंग मिली है 7.1 की इस मूवी में स्टोरी दिखाई गई है कि एस आदमी की जो 40 साल गता हो गया लेकिन अभी तक Virgin है और अपनी शायनिस की वज़े से वो अब तक किसी भी लड़की के साथ स्याक्स नहीं कर पाया लेकिन अब ये बात उसके हरामी दोस्तों को पता चल चुकी है जो कैसे भी कर गए अब उसकी Virgin डी तरुआ कर ही मानेंगे अब क्या उसके दोस्तों उसकी मदद करते हैं या उसकी लाइफ को और भी हराम बना देंगे आपको देखकर काफी मज़ा आने वाल है ये मूवी भी हिंदी में वेलेबल है तो आप इसे हिंदी में भी इंजोई कर पाएंगे लेकिन आप मार्क के साब में सिच्वेशन आ जाती है जा उसे अपने दोस्त टैड और अपनी गर्फ्रेंड में से एक को चुनना होता है यूंकि मार्क की गर्फ्रेंड को यी बहुत दा टैडी पिलकुल नहीं पसंद अप कैसे माग इस सिच्वेशन को हैंडल करता है और कैसा अपनी दोस्ती बचाता है आपको जानकर काफी मज़ाएगा इन ये दोने ही मूवीज हिंदी में अवेलिबल है इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे काउंडाउन की नमबर तूप मूवी सीरीज की और जो की है अमेरिकन पाइट सीरीज जिसके अंडर करेंडे आइट मूवीज आ चुकी है और इसके अविद आमडी भी रेटिंग है 6 की इस मूवी सीरीज के साथ ही मूवीज कालेज लाइफ के दोरान एक फ्रेंड गूरुक के लाइफ के राउंड रिवाल करती है जिनका कुछ ना कोई सेक्स रिलेटेट इशू होता है इस मूवी सीरीज की पहली मूवीज में देखने हैं मिली थी 1999 में इस आमडी भी रेटिंग मिली है 7 की बागी मूवीज के तरह ही दोस्तों इस मूवी में में टीनेज नाइफ को कुई तरह कवर किया गया है चार फेंड्स अपनी स्कूल लाइफ खत्म होने से पहले अपनी बड़िन इस रूज लूस करने का चैलेंज रखते हैं अपको यसे वो इस चैल्लिव करते हैं क्या क्या कदम उठाते हैं यागे नायने से एक्सपेरिमेंट करते हैं और साथ ही काफी बार अपनी फैमिली मेंबर्स द्वारा पकड़े भी जाते हैं अब भले ही कोई जो भी करें तो एक बात तो पक्की है अब कोई साही मूवीज काफी ज्यादा हसाने वाली हैं अब हमारे काउंडाउन की बैस मूवी सीरीज जाने से पहले चलिए बात करते हैं कुछ बॉनस कॉमेड़ी मूवीज की ज्योंकि इन मूवीज जैसी काफी बॉल्ड और फणी होने वाली है इसके साथ चलते हैं 2011 इस रिलीज बैट टीचर इस मूवी रेटिंग मिली है 5.6 की जिसमें स्टोरी एक ऐसे टीचर की जिसे काम करना बिल्कुल नहीं पसंद लेगिन बदकिस्मती से वह एक टीचर बन रही है और आप उसे कैसे भी कर इस लाइफ से डील करना पड़ेगा और फाइनली लास्ट बोनस मूवी है 2018 रिलीज दा पैकेज इस अमड़ी रेटिंग मिले 5.5 की इसमें कुछ दोस्त अपने दोस्त के कटे में पार्ट को उससे वापस जोनने के लिए उसके होस्पितार डिलीवर करने के टास्क परें यकीन मानिए दोस्तों इनका इडिवर इस सीरीज की पहली मूविया में देखने मिली थी 2009 में इसके मड़ी रेटिंग है 7.7 की बाकी मूवी की तरह इस मूवी में भी इन तीन दोस्तों के हैंग ओवर के दुरान हुए अजीब गरीब इस अपको देखने मिलेंगे बहले इन मूवी में आपको को स्टोरी नाजर आए नाए एक बात तो पक्की आप हसी से लोट पोट हुए बिना रहने ही पाएंगे इन इस सारी मूवी में भी अवेलिबल हैं आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइकन दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें अगर आपके हिसाब से कुछ और फानी एडल कॉमेड़ी मूवीज हैं एक्सेप्ट पैरोडी मूवीज तो हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूरू बताएं अगर आप चैनल पर नहीं है या और नाओ